तो अब हम लोग जान चुके हैं एसआईपी क्या है, एसआईपी आपको अमीर कितना बना सकती है, कि कैसे इन्वेस्ट करें और किस में करें। तो अब जानते हैं कि किस तरीके से आपके घर Mercedes आएगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। तो क्या आपने लखनऊ आने का टिकट बुक कर लिया है या नहीं ग्यारह दिसंबर का? उम्मीद करता हूं कि इस पहली बार होने जा रहे लखनऊ में मेगा इवेंट के लिए आपने टिकट बुक भी कर लिया होगा, google form भर भी दिया होगा, जहां हमारी और आपकी मुलाकात होने वाली है और सीखने वाले हैं स्टॉक मार्केट की एक नई दुनिया। मैं भी सिखाऊंगा और स्टॉक मार्केट के बहुत सारे एक्सपर्ट हैं वो भी सिखाने वाले हैं। और ये है इस साल का हमारी तरफ से प्यार भरा एक छोटा सा तोहफा जो बिल्कुल फ्री है, और अगर अभी तक नहीं किया है तो google form भर लीजिएगा। साथ में आप लोग परेशान हैं कि सर आजकल ये वीडियो पे निफ्टी के लेवल नहीं आ रहे हैं, बैंक निफ्टी के लेवल नहीं आ रहे हैं, स्टॉक के लेवल नहीं आ रहे, तो प्रभु कहाँ हैं आप? ज्वाइन कीजिए Telegram. ग्लैंड फर्मा दिया, आग लग गई, ऐसे अनगिनत स्टॉक दे रहे हैं और ब्लास्ट हो रहा है। तो Telegram को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपकी सुविधा दी जा रही है। और, और भी ज्यादा चाहिए तो पेड मेंबरशिप, यूट्यूब का पेड बटन आप ले सकते हैं, बट मैं Telegram पर कंप्लीट फ्री दे रहा हूं, वहां से ही आपका काम भी हो सकता है, यह भी उतना ही बड़ा सच है। देखिए एसआईपी छोटी ही सही बट होनी चाहिए। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, मैं बात कर रहा हूं एसआईपी मतलब सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान की। पुरानी कहावत है, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, आपने भी सुना होगा, करेक्ट? तो इसका मतलब भी आपको पता है कि अगर आप इसके कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं तो ये कहावत आपको अमीर, बहुत अमीर बना सकती है। इसीलिए इसी कॉन्सेप्ट को समझते हुए आपको सबसे पहले बताऊंगा कि एसआईपी कैसे करते हैं, आपको कितना अमीर बना सकता है, आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और सौ रुपए से भी कर सकते हैं। और ये एसआईपी आपके घर में Mercedes कार भी ला सकता है। जी हाँ, प्रूफ दिखा दूंगा। और बताओ, Mercedes कार आपके घर में रहेगी, रहेगी और रहेगी गारंटी के साथ। और साथ में कौन से ऐसे बेहतरीन म्यूचुअल फंड हैं जहां पे इन्वेस्ट करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। तो आज तक YouTube पे इतनी डिटेल वीडियो नहीं बनी है म्यूचुअल फंड की जो इस वीडियो में मैं कवर करने जा रहा हूं। ये एक वीडियो अपने आप में कंप्लीट एक पेड क्लास की तरह है, जहां पर इस चीज के लिए पेड क्लास लिया जाता है, उस चीज को मैं कंप्लीट फ्री देने वाला हूं। तो समय निकालकर ध्यान से सुनिएगा, सब क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और एक एक पॉइंट को नोट भी कर सकते हैं। तो एसआईपी का मतलब सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। जब आप सिस्टमैटिक तरीके से इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इस तरीके को एसआईपी कहते हैं। म्यूचुअल फंड सबसे आसान तरीका है एसआईपी करने का। हर महीने आपके अकाउंट से फंड डिडक्ट होता है और म्यूचुअल फंड यूनिट बाय हो जाता है। सिंपल है।
अब जल्दी से समझते हैं कि म्यूचुअल फंड क्या होता है। तो ये एक इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट है जहां एक म्यूचुअल फंड कंपनी पब्लिक से फंड कलेक्ट करती है और एक साथ सारे फंड को मार्केट में इन्वेस्ट करती है और आपको उस फंड का एनएवी यूनिट के रूप में देती है। अब एनएवी का मतलब है नेट एसेट वैल्यू। जितना भी fund mutual fund company public से कलेक्ट करके इन्वेस्ट करती है उसका टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू को नेट एसेट वैल्यू कहते हैं। इसमें से कंपनी अपनी लायबिलिटी और एक्सपेंस को माइनस कर लेती है, उसके बाद जो नेट वैल्यू बचता है इन्वेस्टमेंट का उसे एनएवी कहते हैं। तो एनएफ समझ गए। अब एसआईपी का इंपॉर्टेंस समझते हैं लाइव कैलकुलेशन के साथ। मैं बिल्कुल बेसिक डेटा का यूज करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि कितना छोटा सा इन्वेस्टमेंट से आप कितना बिग रिटर्न ले सकते हैं और आपकी उम्मीद से बढ़कर। पहले शुरू करते हैं सौ रुपए से, क्योंकि लोग सौ रुपए को वैल्यू नहीं देते हैं और ये बहुत वैल्यू की चीज है। सौ रुपए का मंथली एसआईपी जिसमें आप हर मंथ सौ रुपया इन्वेस्ट कर रहे हैं। मान लेते हैं बीस साल, क्योंकि मेरे पास मैक्सिमम सब्सक्राइबर भी बीस पच्चीस साल के हैं और रिटर्न हम बहुत लोएस्ट ले रहे हैं दस परसेंट का, क्योंकि आपको लगना चाहिए हर चीज लोएस्ट लेवल पर हो रही है, जबकि पंद्रह परसेंट का रिटर्न बहुत आराम से मिलता है, फिर भी मैं मिनिमम ले रहा हूं। तो आने वाले बीस साल में सौ रुपए का मंथली इन्वेस्टमेंट कितना होगा, गेस कीजिए, कमेंट में बताइए ना। उम्मीद आइडिया तो होना चाहिए ना आपको। बीस साल में आपका इन्वेस्टमेंट होगा एक लाख बीस हजार और रिटर्न आएगा दो लाख बासठ हजार आठ सौ अड़तालीस। तो एक लाख बीस हजार प्लस दो लाख बासठ हजार आठ सौ अड़तालीस, तो तीन लाख बिरासी हजार आठ सौ अड़तालीस। सौ रुपये से आप लखपति बन गए। यही है छोटा सा एसआईपी का जादू। तो उम्मीद होगा आप समझ गए होंगे एसआईपी अमीर बना सकता है। अगर आप एसआईपी का जादू समझ चुके हो तो मुझे कमेंट में बताएं आपका क्या टारगेट है, लखपति बनना या करोड़पति बनना। कमेंट में जरूर बताइए, मुझे बेसब्री से इंतजार रहेगा कौन इस जादू को समझ चुके हैं। आज की वीडियो खास इसलिए है कि जैसे स्टॉक जब एनालिसिस करते हैं तो मैं आपको क्या बताता हूं कि ये स्टॉक क्यों लेना है या क्यों अच्छा है क्यों बुरा है, वैसे ही म्यूचुअल फंड की एनालिसिस बताऊंगा कि म्यूचुअल फंड जब मैं कुछ बता रहा हूं तो वो अच्छा है या बुरा है, मतलब कौन सी बेसिस पर आप खुद से बॉस बनकर कह पाएंगे कि ये म्यूचुअल फंड अच्छा है, ये म्यूचुअल फंड खराब है। मतलब इतनी डिटेल वाली कहानी। और साथ में एक ऐसा बोनस, Mercedes कार तो आ रही है, बोला था ना Mercedes कार तो आ रही है, लेकिन साथ में एक ऐसा बोनस जो कोई नहीं बताता है, तो हर कुछ मिलने वाला है। एक बहुत प्यारी वीडियो। अब आते हैं आपके अगले सवाल पर, कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं म्यूचुअल फंड में। तो पहले आपको म्यूचुअल फंड कितने तरह के होते हैं ये समझना जरूरी है, तभी आप सही इन्वेस्टमेंट की डिसीजन ले पाएंगे। तो दो तरह के होते हैं, एक इक्विटी म्यूचुअल फंड, दूसरा debt mutual fund. Equity mutual fund company के स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हैं और debt mutual fund debt bond में इन्वेस्ट करते हैं। बस यही दो तरीके हैं म्यूचुअल फंड के। अब इन्हीं दोनों तरीकों को मिलाकर आपका रिटर्न और रिस्क को अलग-अलग तरीके से म्यूचुअल फंड की कैटेगरी में डिवाइड किया गया है और उस कैटेगरी में अवेलेबल है। जैसे इंडेक्स फंड, इसमें वैसी कंपनी होती है जो इंडेक्स में है, जैसे हमारे इंडिया में निफ्टी फिफ्टी, तो जो शेयर निफ्टी फिफ्टी के अंडर होंगे, इंडेक्स म्यूचुअल फंड उन्हीं कंपनी को बाय करेगा। फिर आता है लार्ज कैप। इसमें mutual fund company big big company के स्टॉक को बाय करती है लार्ज कैप वाले को। इसी तरीके से मिड कैप, स्मॉल कैप, जहां कंपनी मीडियम और स्मॉल साइज की कंपनी में इन्वेस्ट करती है। जब इन तीन कैप को मिला दिया जाता है तो बनता है मल्टी कैप फंड, जिसमें म्यूचुअल फंड कंपनी हर साइज की कंपनी में इन्वेस्ट करती है। फिर है थीम बेस्ड फंड। जब कोई म्यूचुअल फंड किसी स्पेसिफिक सेक्टर या इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करता है तो उसे थीम बेस्ड म्यूचुअल फंड कहते हैं। ये सब चीज़ें आती है इक्विटी म्यूचुअल फंड में। अब आते हैं डेट पर। तो जब म्यूचुअल फंड कंपनी गवर्नमेंट के डेट बॉन्ड में इन्वेस्ट करती है तो उसे गिल्ट डेट म्यूचुअल फंड बोलते हैं, कॉर्पोरेट बॉन्ड डेट फंड। जब म्यूचुअल फंड कंपनियां कॉर्पोरेट डेट बॉन्ड में इन्वेस्ट करती है तो उसे corporate bond debt mutual fund बोलते हैं। तो ये जितने भी कैटेगरी बनाया गया है, इन सभी में इन्वेस्ट करने का अपना अपना तरीका होता है। यही वजह है कि आपको ये सारे सर्विस और ट्रेनिंग के लिए फ़ी के पे करना पड़ता है, मगर आपके भाई ने आपको सब कुछ फ्री में सिखाने का वादा किया है। और एक सही नॉलेज से ही क्या होता है, रिटर्न मिलता है। तो अब हम लोग जान चुके हैं एसआईपी क्या है, एसआईपी आपको अमीर कितना बना सकती है, कितने तरह का म्यूचुअल फंड होता है, तो ये सब जान गए। अब टाइम है दो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल के जवाब का, कैसे इन्वेस्ट करें और किस में करें। तो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के काफ़ी उपाय हैं। अगर आप म्यूचुअल फंड कंपनी से डायरेक्ट कांटेक्ट करते हैं तो बहुत सारे ऑनलाइन ऐप हैं, Paytm, coin, ET money, Groww, बहुत सारे। इसमें सारे ऐसे ऑनलाइन ऐप हैं जो आपको म्यूचुअल फंड फैसिलिटी प्रोवाइड कराती है। डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में, उससे भी आप ओपन करके आराम से कर सकते हैं। तो जिस ब्रोकर के साथ करेंगे वो वहाँ से आप एमएफ की फैसिलिटी मांग सकते हैं। आपको बस अपना और अपने नॉमिनी का पेन और बैंक डिटेल देना होता है, जिससे हर महीने एक फिक्स डेट पर एसआईपी अमाउंट डिडक्ट हो और विड्रॉल होने पर उसी अकाउंट में पैसा आए। मैं आपको कोई भी ऐप रेकमेंड नहीं कर रहा, बस मार्केट में अवेलेबल है इसलिए बता दिया। तो किसी भी ऐप यूज़ करने से पहले आप रिसर्च जरूर करें। आज के टेक्नोलॉजी के दौर में म्यूचुअल फंड हो या इन्वेस्टमेंट करना मुश्किल नहीं है, अपने हिसाब से देख के आराम से कर सकते हैं। अब आते हैं अपने सबसे आखिरी और इंपॉर्टेंट सवाल पर, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार है, top five mutual fund for 2023 जो दिलाएगा Mercedes. लेकिन वीडियो को लाइक तो कर दीजिए, बाद में भूल जाइएगा। देखिए, मैं हर कैटेगरी का म्यूचुअल फंड बताऊंगा, ये म्यूचुअल फंड क्यों अच्छे हैं, क्यों इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये जानने वाली बात है। तो लार्ज कैप में मेरे पास है Nippon India large cap fund. ये इंडिया की लीडिंग म्यूचुअल फंड कंपनी है। इनका AUM, average AUM दो लाख उन्नासी हजार चार सौ इकतीस करोड़ का। AUM मतलब एसेट अंडर मैनेजमेंट, ये बताता है कि कंपनी कितना फंड मैनेज कर रही है। निप्पॉन जापान की कंपनी है, 1995 से एक्टिव है, पुरानी कंपनी है, काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं। ईटीएफ के मामले में कंपनी नंबर वन पे आती है, क्योंकि इनके पास लगभग हर थीम के ईटीएफ हैं। हम लोग अभी ईटीएफ पे नहीं जाएंगे, कंपनी की खासियत बता रहे हैं। अब बात करते हैं Nippon India large cap fund के खासियत की। तो ये वैसे इन्वेस्टर के लिए सही होगा जिनका इन्वेस्टमेंट पीरियड तीन से पाँच साल का है।
वैसे किसी भी एसआईपी या म्यूचुअल फंड से रिटर्न की उम्मीद कम से कम पाँच साल में ही करनी चाहिए और मैं हमेशा से बता रहा हूं, इस म्यूचुअल फंड का बेंचमार्क है S and P B S E hundred index. इसी इंडेक्स के परफॉर्मेंस से Nippon India large cap fund का परफॉर्मेंस कंपेयर किया जा सकता है। तो अगर म्यूचुअल फंड का रिटर्न बेंचमार्क इंडेक्स से अच्छा है तो मतलब म्यूचुअल फंड अच्छा है। तो पिछले एक साल में S and P B S E hundred index का रिटर्न 6.64% और इनका कितना है 11.84%। तो अपने बेंचमार्क से 5.2% ज़्यादा का रिटर्न। पोर्टफोलियो में इनके छप्पन स्टॉक है जिसमें 73.26 बिग कंपनी के शेयर हैं, 10.26% मिड कैप के, 1.41% स्मॉल कैप के। अगर टॉप फाइव देखें जहां पे इन्होंने पैसा लगाया है तो वो H D F C, L N T, Reliance, S B I, I C I C. तो big company large cap fund में लगा दिया। पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो 65% और इस कैटेगरी में बाकी म्यूचुअल फंड का एवरेज पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो होता है 143.81%। तो पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो हमें बताता है कि म्यूचुअल फंड कितनी बार पोर्टफोलियो के शेयर को बाय और सेल करता है एक साल के अंदर, और ये जितना कम उतना अच्छा, क्योंकि कम बाय सेल होगा तो एक्सपेंस भी कम आएगा और रिटर्न बढ़िया मिलेगा। तो इस फंड का स्टैंडर्ड डेविएशन है 22.26, इस कैटेगरी का एवरेज है 19.36, मतलब अपने बाकी के फंड से ज्यादा वोलाटाइल। अब आपको लग रहा है वोलाटाइल मतलब रिस्क, मगर रुकिए, यहां एक और कॉन्सेप्ट आता है जो समझना जरूरी है, शार्प रेशियो हमें बताता है कि कितना रिस्क लिया गया है रिटर्न जनरेट करने के लिए। तो इससे पता चलता है कि कितना ज्यादा रिटर्न बना है रिस्क लेने की वजह से। तो जैसा मैंने बताया कि निप्पॉन लार्ज कैप अपनी कैटेगरी के फंड से ज्यादा वोलाटाइल है, तो भाई रिटर्न भी ज्यादा होगा, करेक्ट है। तो इसीलिए इसका शार्प रेशियो 0.51 है और इस कैटेगरी का कितना है 0.42, मतलब ज्यादा वोलाटाइल है, तो इसके बदले ज्यादा रिटर्न दे रहा है। और इस फंड का एयूएम है 12,534 करोड़। पास्ट रिटर्न देखें तो पाँच साल में 59% का दिया है, जो अच्छा है। पास्ट परफॉर्मेंस काफ़ी सही है और इसी के साथ इस फंड को क्राइसिल का फाइव स्टार रेटिंग भी मिला है। एमएफ कंपनी का history, product, performance, ratio analysis हर पॉइंट पे निप्पॉन लार्ज कैप एक अच्छा फंड लग रहा है। अब आते हैं मल्टी कैप पे, क्योंकि हमने म्यूचुअल फंड एनालिसिस का सारा पॉइंट आपको लार्ज कैप के साथ समझा दिया है, इसलिए अब मैं डायरेक्टली एमएफ के नाम, परफॉर्मेंस और रेशियो बताऊंगा, आप समझ जाओगे। मल्टी कैप के लिस्ट में टॉप पे आया है quant active fund. Quant group 2007 में शुरू हुआ था, 2008 के ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के वक्त काम स्टार्ट किया था और इस म्यूचुअल फंड के पास टोटल 11,155 करोड़ का एयूएम है। क्वांट एक्टिव फंड उन इन्वेस्टर के लिए अच्छा है जो थोड़ा ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं as compare to large cap.
इसका बेंचमार्क इंडेक्स है निफ्टी 50। पिछले एक साल में निफ्टी 50 का रिटर्न है 3.88% और इन्होंने कितना दिया 9.96%, 6.08% अपने बेंचमार्क से ज्यादा रिटर्न है। पोर्टफोलियो में इनके 60 स्टॉक है, 49.44% लार्ज कैप के, 9.01 मिड कैप के, 24.84% स्मॉल कैप के। तो आप देख रहे होंगे कंपनी के साइज वाइज एलोकेशन चेंज हो गए हैं। लार्ज कैप में बड़ी कंपनी ज़्यादा थी, इसमें स्मॉल कंपनी ज़्यादा है, तो यही वजह है इसमें लार्ज कैप के मुकाबले रिस्क ज़्यादा है। यहाँ पर इनके टॉप होल्डिंग पे नजर डालें तो आईटीसी है, अंबुजा सीमेंट है, अदानी पोर्ट है, एसबीआई है, पतंजलि फूड है। अब इनका पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो देखें तो 125% है। इस कैटेगरी के बाकी फंड का एवरेज कितना है 114.81%। मतलब कंपनी कई बार अपने स्टॉक को चेंज कर रही है क्योंकि क्वांट म्यूचुअल फंड अपने कैटेगरी के एवरेज रिटर्न से अच्छा रिटर्न दे पा रहा है, इसलिए इनका ये टर्नओवर रेशियो इग्नोर किया जा सकता है। स्टैंडर्ड डेविएशन 22.32%, इसके कैटेगरी का एवरेज स्टैंडर्ड डेविएशन है 19.59। इसको जस्टिफाई करने के लिए इसका शार्प रेशियो है 1.08, इसका कैटेगरी के फंड का शार्प रेशियो है 0.62। मतलब म्यूचुअल फंड कंपनी जो टर्नओवर कर रही है और रिस्क ले रही है उस पर अच्छा रिटर्न जनरेट कर रही है। क्वांट एक्टिव फंड का एयूएम है 3221 करोड़ का। पास्ट रिटर्न देखें तो 5 साल में 114% का रिटर्न दिया है। पास्ट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। इसी के साथ इस फंड को क्राइसिल का 5 स्टार रेटिंग भी है। म्यूचुअल फंड की history, past performance, ratio analysis हर पॉइंट पर ये मल्टी कैप फंड सही लग रहा है। अब आते हैं डेट फंड की, जिसमें कि मैं हमेशा कहता हूं हमेशा अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड रखना चाहिए, मतलब पूरा पैसा एक एसेट में नहीं लगाइए। जैसे अभी लोग इक्विटी फंड देख रहे हैं, उसी तरीके से अच्छा डेट फंड भी है। डेट फंड में रिस्क कम होता है क्योंकि ये ज़्यादातर गवर्नमेंट बॉन्ड में पैसा लगाते हैं और गवर्नमेंट का डिफॉल्ट करने का चांस काफ़ी कम होता है, लगभग ना के बराबर। तो इस फंड में मेरे लिस्ट में है SBI Magnum gilt fund. SBI को इंट्रोडक्शन की नीड नहीं, एसबीआई की ही सब्सिडरी कंपनी है एसबीआई एएमसी, जो म्यूचुअल फंड प्रोडक्ट प्रोवाइड कराती है। और हर किसी को अपने पोर्टफोलियो में इक्विटी फंड के साथ डेट फंड भी रखना चाहिए जिसमें रिस्क ना के बराबर हो। और ये गिल्ट फंड उन फंड को बोलते हैं जो गवर्नमेंट बॉन्ड में पैसा लगाते हैं। तो SBI मैग्नम गिल्ट फंड का जैसा एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये बॉन्ड में पैसा लगाते हैं। इनका बेंचमार्क है क्राइसिल 10 ईयर गिल्ट इंडेक्स। पिछले एक साल का अगर बेंचमार्क इंडेक्स का रिटर्न देखें तो माइनस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट है और एसबीआई मैग्नम गिल्ट फंड का रिटर्न 4.31% है। इसका रिटर्न इस कैटेगरी के फंड से काफ़ी अच्छा है। पास्ट एक ईयर में देखें तो एक ईयर का रिटर्न 4.31% का है और इनके कॉम्पिटिटर का देखें तो 2.15% का है। तो पास्ट परफॉर्मेंस सही है। इसी के साथ इस फंड को क्राइसिल का 5 स्टार रेटिंग भी है, तो इसीलिए एसबीआई मैग्नम गिल्ट फंड अच्छे फंड के लिस्ट में आता है। अब बात करते हैं थीम बेस्ड म्यूचुअल फंड की। ये वैसे फंड होते हैं जो किसी स्पेसिफिक सेक्टर या इंडस्ट्री के कंपनी में पैसा लगाते हैं। थीम बेस्ड म्यूचुअल फंड में मेरे लिस्ट में है DSP natural resources and new energy fund. 25 साल पुराना म्यूचुअल फंड है डीएसपी म्यूचुअल फंड। 1860 में बिजनेस स्टार्ट किया था स्टॉक ब्रोकर के रूप में। 1997 से company as a asset management company काम कर रही। इनका जो टोटल एयूएम है वो है 1,11,341 करोड़ का। ये natural resources new energy fund select करने का मकसद है कि इस सेक्टर का फ्यूचर पोटेंशियल। तो ये बात किसी से छिपी नहीं है कि जिस तरीके से सारी कंपनी नेचुरल एनर्जी से फोकस कर रही है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल हो या टेक्नोलॉजी हो, हर चीज़ को चलाने के लिए एनर्जी की नीड है और सारी पावर कंपनी नेचुरल रिसोर्सेज से एनर्जी प्रोडक्शन का प्लान बना रही है। और यही वजह है कि मुझे लगा कि आने वाले वक्त में ये ग्रोथ दे सकता है। अगर आपको जानना है कि पावर कंपनी कैसे काम करती है तो आप मेरी टाटा पावर की एनालिसिस देख सकते हैं, जो बहुत प्यार से बहुत डिटेल में बनाई थी। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में ग्रोथ होने वाला है, बस यही वजह नहीं है इस म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट करने का। जैसा कि मैंने बताया एमएफ के परफॉर्मेंस एनालाइज किया है, वैसे ही इसका भी करेंगे। क्राइसिल ने इसको 4 स्टार रेटिंग दे रखी है। ये फंड उन लोगों के लिए सही है जो रिन्यूएबल एनर्जी के ग्रोथ पर विश्वास करते हैं। इसका बेंचमार्क इंडेक्स है निफ्टी 50। निफ्टी 50 के एक साल का एक साल का रिटर्न मैंने 3.88% बताया। इस फंड का रिटर्न है 5.72 और अपना बेंचमार्क 1.84% से ज़्यादा है। इसमें टोटल 19 स्टॉक है, जिसमें 41.02 लार्ज कैप, 18.08 मिड कैप, 1.06 स्मॉल कैप, 15.71 अदर एमएफ है में इन्वेस्टमेंट है सेम थीम पर। अगर टॉप होल्डिंग देखें तो Jindal steel, Tata steel, Hindalco, Reliance, Coal India है। अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको किसी दूसरे थीम में विश्वास है तो आप उस दूसरे थीम में पैसा लगा सकते हैं। इसका पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियो 34% और इसके कैटेगरी का एवरेज रेशियो है 144.14%, मतलब फंड काफ़ी कम बाय सेल करती है अपने होल्डिंग को, जो कि अच्छी बात है। इनका परफॉर्मेंस देखें तो 3 साल में 22% का रिटर्न, 2 साल में 31% का रिटर्न दिया है। परफॉर्मेंस अच्छा है 2 साल 3 साल के हिसाब से, मगर ध्यान रखिएगा बिल्कुल सेक्टर स्पेसिफिक इन्वेस्टमेंट होगा, तो इसीलिए रिस्क ज़्यादा हो जाता है कि अगर नहीं चलेगा तो पैसा फंस जाता है। अब आते हैं फिफ्थ फंड पे, मगर इस बार ये म्यूचुअल फंड नहीं है बल्कि ईटीएफ है। ईटीएफ का मतलब एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। ये होता है बिल्कुल म्यूचुअल फंड के जैसा, मगर ईटीएफ स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होता है, जिसमें हम लोग नॉर्मल शेयर के जैसा बाय सेल करते हैं आसानी से। तो मैं जिस ईटीएफ की बात कर रहा हूँ वो है मोतीलाल ओसवाल नैस्डैक 100 ईटीएफ। ये एक ट्रेडिशनल ब्रोकिंग फर्म है, साथ में इनका एएमसी यानी म्यूचुअल फंड सेगमेंट भी चलता है। इसमें ईटीएफ में नैस्डैक के 100 कंपनी है, जिसमें परफॉर्मेंस को ये ईटीएफ मैच करता है। नैस्डैक यूएस का इंडेक्स है, जिसमें यूएस की बड़ी बड़ी आईटी कंपनी जैसे फेसबुक, गूगल, अमेजॉन है। और हम सभी जानते हैं कि यूएस का मार्केट अपने लो के पास है, इसलिए मुझे लगता है कि ऐसे वक्त में थोड़ा थोड़ा एसआईपी के रूप में इन्वेस्ट होना चाहिए। तो इसी के साथ आपके सबसे इंपॉर्टेंट सवाल का भी जवाब मिल गया होगा कि वो टॉप 5 फंड जहां आप 2023।
में इन्वेस्ट कर पाएंगे और अच्छा रिटर्न बना पाएंगे। मगर रुकिए, मैंने बोनस पॉइंट की बात की थी, याद है ना? भूले तो नहीं होंगे। जब भी आप किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने जाएंगे तो आपको वहां दो तरीके का फंड दिखेगा, एक ग्रोथ फंड, दूसरा डिविडेंड फंड। दोनों एक ही फंड होते हैं, मगर इन्वेस्टमेंट का तरीका अलग। जैसे अगर आप ग्रोथ फंड सेलेक्ट करते हैं तो म्यूचुअल फंड कंपनी जब भी प्रॉफिट होती है अपने पोर्टफोलियो में से, जैसे शेयर सेल करने से या डिविडेंड या किसी कॉर्पोरेट एक्शन से, तब म्यूचुअल फंड कंपनी उस प्रॉफिट को दोबारा उसी फंड में ऐड कर देती है, जिससे आपका फंड तेजी से ग्रो करता है। मगर डिविडेंड फंड में ऐसा होता नहीं है। डिविडेंड फंड में म्यूचुअल फंड कंपनी सारे प्रॉफिट की डिविडेंड के रूप में आपको वापस दे देता है, जिससे आपके इन्वेस्टमेंट में वो कंपाउंडिंग का मैजिक जुड़ नहीं पाता है। और जब फंड डिविडेंड के रूप में वापस आ जाता है तो हाई चांसेस होता है कि खर्च हो जाए, क्योंकि हम इंसान हैं। इसलिए जब भी आप इन्वेस्टमेंट करें तो ये ध्यान रखें, कोशिश करें कि ग्रोथ फंड में ही इन्वेस्टमेंट करें ताकि आपको कंपाउंडिंग का बेनिफिट मिल सके और आपका पैसा तेजी से बढ़े। अब टाइम है एक और बोनस का, आपके घर Mercedes लाने का। आप जानते हैं कि किस तरीके से आपके घर Mercedes आएगा। आपको बस तेरह हज़ार आठ सौ बारह रुपये का मंथली एसआईपी करना है 20 साल तक। 10% मरी हालत में, लोअर बोल रहा हूँ, 15% मिलता है, तो 1 करोड़ का कॉर्पस मिलेगा जिससे आप Mercedes अपने घर ला सकते हैं। तो आपको कौन सा फंड पसंद आया कमेंट में ज़रूर बताइएगा, जिससे मुझे पता चल सके कि आप सीख रहे हैं, आपको फ़ायदा हो रहा है, मेरी मेहनत सफल हो रही है। और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए दोस्त, जिससे सारा इंडिया सीखे। तो उम्मीद करता हूं आपको ये भाई वाली कोशिश अच्छी लगी होगी। पूरी कोशिश किया हूं आसान से आसान भाषा में समझाने की। म्यूचुअल फंड के ऊपर ऐसा डिटेल एनालिसिस कोई नहीं देता है, मगर आपके भाई ने आपको दिया है। तो बस प्यार देते रहिए और वीडियो को शेयर करते रहिए।